जैसे ही नवरात्रा ख़त्म हो गया, घर में डिमांड हो गई क्रंची क्रंची प्याजी की, क्योंकि नौ से दस दिन तक हमारे घर में बिना लहसुन प्याज के खाने बन रहे थे। चलो आज प्याज के प्याजी बनाते हैं, बहुत ही क्रंची बनते हैं। तो इसके लिए मैंने लिया है चार प्याज और चारों प्याज को इस तरह से हमें लच्छे शेप में एक बराबर काट लेना है। ये नहीं कि कोई प्याज बहुत मोटा कट रहा है और कोई बहुत पतला। जब हम एक बराबर काटेंगे ना तो उसके प्याजी काफ़ी स्वादिष्ट बनते हैं। तो सारे लच्छे शेप में मैंने काट लिया है, चार प्याज दिया है तीन लोगों के लिए। अब इस प्याज को ना मैं एक बाउल में ट्रांसफ़र कर दूँगी, क्योंकि हमें बेसन भी तो डालना है, इसलिए प्याज को देखिए मैंने ट्रांसफ़र कर लिया। एक बार आप इस तरह से बना के देखना, बहुत कम ऑयल घिसता है, ज़्यादा ऑयल एब्जॉर्ब बिल्कुल भी नहीं करता जब आप इस तरीके से बनाओगे। और बिना मिर्ची की तो प्याजी बिल्कुल मत बनाना। तो मैंने लिए हैं चार मिर्च, क्योंकि जब हम लोग मिर्ची डालते हैं ना तो उसका फ्लेवर ज़्यादा अच्छा आता है। अब इसे बारीक काट लिया, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं काटा है क्योंकि बच्चे हैं घर में, अगर उन्हें थोड़ा तीखा ना पसंद होगा तो वो मिर्ची को हटाकर खा सकते हैं। लेकिन अगर आपके यहाँ बच्चे ना होना तो आप इससे भी बारीक बारीक काट कर डालना और ज़्यादा स्वादिष्ट लगेगा। तो देखो मैंने चारों हरी मिर्च को काट लिया। अब मैं इस हरी मिर्च को डाल दे रही हूँ प्याज वाले बाउल में, क्योंकि ये जो है ना हमारे प्याज को स्वादिष्ट बनाएगा। अब मैंने लिया है थोड़ा सा अदरक। अदरक को हमें ना थोड़ा इस तरह से घस करके डालना है। अगर आप इसे काट काट के डालोगे तो ये हमारे ना मुँह में पड़ेगा, जो का जो बीच बीच में आएगा तो अच्छा नहीं लगेगा। और हम लोग इसमें घस मट के डालेंगे तो हमारे दांतों के बीच में बिल्कुल नहीं पड़ेगा और इसका फ्लेवर भी काफ़ी अच्छा आएगा। तो अदरक तो हमने डाल दिया है, अब हमें डाल देना है बेसन। तो बेसन हम लोग एक बार नहीं डालेंगे, बेसन हम लोग उतना ही डालेंगे जैसे एक अच्छा सा प्याज में बाइंडिंग आ सके। उसके बाद मैं डाल दे रही हूँ हल्दी। हल्दी तो मस्ट है हर खाने में। उसके बाद मैं डाल रही हूँ स्वादानुसार नमक। नमक आप देखकर ही डालें क्योंकि प्याज है, नमक डालोगे उसके बाद ना आपका प्याज कम हो जाएगा। अब बिना पानी के ही ना इसे अच्छे से मिलाना है क्योंकि प्याज है और उसमें हम लोगों ने नमक डाला है तो ये मॉइस्चर से ही हमारा जो है अच्छा सा ना एक बाइंडिंग आ जाएगा। देखो बाइंडिंग नहीं आया है तो मैं फिर डाल रही हूँ थोड़ा सा बेसन। बस इसी तरह थोड़ा थोड़ा करके हमें बेसन डालना है। आपको बहुत ज़्यादा बेसन डालने की ज़रूरत नहीं है, नहीं तो इसका स्वाद बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। ये हमारे पकौड़ी बन जाएँगे। जबकि हम लोग प्याजी बना रहे हैं थोड़ा थोड़ा बेसन करके डालना है कि एक अच्छा सा बाइंडिंग आ जाए। देखिए हमारा जो है एक अच्छा सा बाइंडिंग आ गया है विदाउट पानी के। मैंने पानी का यूज़ ज़रा भी नहीं किया। अब मैं ले रही हूँ सरसों तेल। सरसों तेल ना एकदम अच्छे से गर्म होना चाहिए। आप सरसों ऑयल में ही बनाना, सरसों ऑयल में ही प्याजी जो है ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। मैं खुद ज़्यादा सरसों ऑयल का यूज़ करती हूँ और आप लोगों को प्रेफर करती हूँ। खुद भी प्रेफर करती हूँ सरसों ऑयल का और सजेस्ट भी करती हूँ सरसों ऑयल में, क्योंकि सरसों ऑयल में ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। और एक अच्छा सा बाइंडिंग करके छोटे छोटे जितने हम लोग को प्याजी जितने बड़े बड़े बनाना है उस तरह से बाइंडिंग कर करके हम लोग को तेल में डालते जाना। तेल का ख्याल रखिएगा, तेल अच्छे से गर्म होना चाहिए, मीडियम आंच पर होना चाहिए, बहुत ज़्यादा लो फ्लेम पर बिल्कुल मत बनाइएगा, नहीं तो तेल जो है ज़्यादा एब्जॉर्ब करेगा और जो प्याजी है वो अच्छी बिल्कुल भी नहीं बनेगी। इसलिए तेल अच्छे से गर्म होना चाहिए और मीडियम फ्लेम पे ही बनाइएगा, बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे मत कीजिएगा, नहीं तो वरना जल जाएगा। तो मैंने एक एक करके सारी जो प्याजी है वो डाल दी है। इसके बाद हमें इसे बिल्कुल भी छूना नहीं है। जब एक साइड से अच्छे से सीख जाए तभी हम लोग इसे पलटेंगे। देखिए एक साइड से पकड़ा नहीं है अभी इसे, तो मैं छोड़ दी हूँ। उसके बाद एक साइड से जब ये अच्छा सा कलर आ गया तब हम लोग इसे पलट देंगे। एकदम अच्छे से तेल तेल ना बहुत थोड़ा एब्जॉर्ब करता है, ज़्यादा तेल बिल्कुल भी एब्जॉर्ब नहीं करेगा, क्योंकि हम लोगों ने बेसन का यूज़ भी बहुत कम किया है और पानी का यूज़ भी बहुत कम किया है। अच्छा जब कलर आ जाए तब हम लोग को इसे पलट लेना है। बहुत स्वादिष्ट बनते हैं इसके पकौड़े। आप इसके चटनी या सॉस के साथ खाइए। हमारे यहाँ तो दाल चावल भी अगर बन गया ना, बस प्याजी दे दो सब लोग सब लोग इसे बहुत पसंद से खाते हैं और बहुत झटपट बनती है। बस इसे ध्यान से ही बनाना होता है, आप बस फॉलो करते जाइएगा टिप को। तो मेरा जो पहला बैच है वो रेडी हो गया है और मैं तो मेरा दूसरा बैच भी है वो भी मैंने बस अब डाल दिया है, क्योंकि तीन लोगों के लिए प्याजी बना रहे हैं। चार प्याज देखिए काफ़ी था तीन लोगों के लिए। बस अब पाँच मिनट में मेरा जो प्याजी है वो जो है ना रेडी हो जाएगा। मुझे तो बहुत ही पसंद आता है ये प्याजी। मेरे घर में बच्चे तक इसे काफ़ी पसंद से खाते हैं। कभी इस तरह से ट्राई करके देखिएगा, बहुत स्वादिष्ट बनते हैं। तो मेरा जो प्याजी है वो बस अब रेडी हो चुका है, बिल्कुल भी चिपचिपा नहीं लगेगा एकदम, मतलब कि आप इसे छू कर देखिएगा तो ज़रा सा भी तेल इसमें सटता ही नहीं है। तेल ज़्यादा बिल्कुल नहीं लगता है, नॉन स्टिकी टाइप का लगता है, एकदम स्टिकी ज़रा नहीं लगता है। खाने मत पूछिए, एकदम क्रंची क्रंची लगेंगे ये प्याजी। तो अब जो प्याजी है रेडी हो गया, तो चलो अब घर में सब लोगों को इसे खिलाते हैं। Tata bye bye.